Hello friends, this is SP Singh and welcome to Smarter EveryDay. प्यारे दोस्तों, जैसा कि आपको पता है कि हम सीटेट फर्स्ट दिसंबर को जो परीक्षा होने वाली है इसको टारगेट करते हुए एसएसटी की क्लासेस कंटिन्यू है, ठीक है, जिसमें हिस्ट्री ज्योग्राफी क्लास सिक्स सेवन्थ का कंप्लीट हो गया है, पॉलिटी हमारी क्लास सिक्स की चल रही है और इसमें आज हमारा चैप्टर सिक्स है, नगर प्रशासन के बारे में हम पढ़ेंगे। बहुत अच्छा चैप्टर है, छोटी सी एक कहानी इसमें दी गई है, उस कहानी को पढ़ते हुए यहाँ पे नगर निगम क्या होता है, उसमें पार्षद कैसे चुने जाते हैं, ठीक है, निगम पार्षद प्रशासनिक कर्मचारी का क्या काम होता है, और इस तरह से पूरे चैप्टर को हम लोग कंप्लीट करेंगे। बहुत अच्छा चैप्टर है, तो आइए शुरू करते हैं। जो भी विद्यार्थी क्लास में लास्ट तक बना रहता है डेफिनेटली बहुत कुछ सीखने वाला है। यहाँ से जो प्रश्न तीन चार पूछे गए हैं इस चैप्टर से, वो भी हम आपको लास्ट में कराएंगे। जैसा कि आपको पता है कि एक गांव के मुकाबले जो शहर है वो ज़्यादा बड़ा और काफ़ी फैला हुआ होता है, है ना। शहर की गलियां एक्चुअली ज़्यादा चौड़ी होती हैं अगर हम तुलना करें गांव से तो, और शहर के बाज़ारों में ज़्यादा भीड़भाड़ भी होती है, पानी बिजली की सुविधाएं भी होती हैं, अस्पताल भी होते हैं और बहुत ज़्यादा वाहन होते हैं शहरों में, ठीक है, गांव के अपेक्षा। और यातायात को नियंत्रित भी करना पड़ता है भाई, जगह जगह पुलिस लगी रहती है और यातायात पुलिस होती है ताकि वो उसको कंट्रोल कर पाए। तो इस तरीके से आ, हम आगे बढ़ेंगे और इसको जानेंगे। देखिए, पहले तो यहाँ पे जो स्टोरी दी गई है, कहानी, वो कहानी ये है कि देखिए, ये कह रहा है ना कि इतवार की एक अलसाई हुई दोपहर थी जब माला और उसके साथ ही शंकर, जहांगीर, रेहाना गली में क्रिकेट खेल रहे थे। ये एक्चुअली कहानी ये कह रही है कि बच्चे जो हैं वो संडे को बाहर गली में क्रिकेट खेल रहे थे। क्रिकेट खेलते हुए एक्चुअली होता क्या है कि एक ये लड़की है जिसने बल्ला घुमाया तो बॉल जो है वो जाकर के ट्यूबलाइट में लग जाती है और गली में लगी हुई ये जो लाइट है वो टूट जाती है। अब बच्चे बच्चों को टेंशन हो जाती है कि ये जो लाइट टूटी है अब ये बनेगी कैसे, क्या हम सबको अपने अपने जेब से पैसा दे करके लाइट लगवानी होगी या फिर इसका कोई और रास्ता है जिसके माध्यम से यह जो लाइट टूट गई है हमसे ये लग जाएगी। इसके लिए बच्चे जाते हैं एक लेडी के पास, ठीक है, और अब उसके बारे में आपको बताते हैं। जब लाइट टूट गई तो बच्चे जो हैं वो एक्चुअली भाग करके माला के घर गए। माला जो उनके साथ में ही एक प्लेयर यानी कि उनका एक साथी है जो खेल रही थी साथ में, माला के घर गए और उसकी माँ को सब कुछ बता दिया कि हमने बल्ला घुमाया, लाइट गई टूट। सारी बात सुनकर माला की माँ ने कहा कि उन्हें इस बारे में कुछ खास तो पता है नहीं, इतना मालूम है कि ये नगर निगम की जिम्मेदारी होती है, ये जो गलियों में लाइट वगैरह लगती है ये नगर निगम की जिम्मेदारी होती है। उन्होंने बताया कि यास्मीन खाला से पूछना चाहिए, वे हाल ही में नगर निगम से रिटायरमेंट उन्होंने ली है, सेवानिवृत्त हुई हैं, जाओ उनसे पूछ लो और माला तुम जल्दी घर वापस आना। माला की माँ ने कहा कि मुझे इसके बारे में जानकारी नहीं है, यास्मीन खाला के पास जाओ, वो अभी नगर निगम से सेवा निवृत्त हुई हैं, वो इसके बारे में तुम्हें डिटेल में समझा देंगी। देखिए तो यास्मीन खाला जो है वो गली में रहती हैं और, और माला की माँ से उनकी बहुत अच्छी दोस्ती भी थी। चारों दौड़कर खाला के घर पहुंचते हैं और जैसे ही उन्होंने दरवाज़ा खोला वे एक साथ पूरा किस्सा सुनाने लगे कि ये ये ऐसे हुआ, हमने शॉर्ट बॉल शॉर्ट बॉल फेंकी, इसको इसका विकेट लेने के लिए इन्होंने बल्ला घुमा दिया, छक्का लग गया, बॉल टूट गई है ना, लाइट टूट गई। सब सुनाने लगते हैं। होता क्या है, उनका सवाल सुनकर यास्मीन खाला बड़े जोर से हंस पड़ी और बोली, कोई एक व्यक्ति नहीं है जिसको तुम पैसा दे दो और वो लाइट बना दे। एक बहुत बड़ी संस्था होती है जिसको नगर निगम कहते हैं। नगर निगम कोई छोटी संस्था नहीं है, एक बड़ी संस्था होती है। यह सड़कों पर रोशनी की व्यवस्था, कूड़ा इकट्ठा करने की व्यवस्था, पानी की सुविधा, पानी की सुविधा उपलब्ध कराने और सड़कों तथा बाजारों की सफाई का काम कौन करता है? नगर निगम की जो संस्था है वो करती है, यानी कि नगर निगम करता है। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे तो पॉइंट कहता है कि माला बोली, हाँ हाँ मैंने नगर निगम के बारे में सुना है, मैंने शहर में बोर्ड देखे हैं जो नगर निगम द्वारा लोगों को मलेरिया के बारे में बताने के लिए लगाए जाते हैं। ओके, खाला बोली, तुम बिल्कुल सही कह रही हो। नगर निगम का काम यह सुनिश्चित करना भी है कि शहर में बीमारियां न फैलें। यह स्कूल स्थापित करता है कौन? नगर निगम, और उन्हें चलाता भी है। शहर में दवाखाने, अस्पताल भी चलाता है। ये बाग बगीचों का रखरखाव भी करता है नगर निगम, यानी कि नगर निगम की संस्था ये सारे काम देखती है। उन्होंने आगे कहा कि हमारे पुणे शहर बहुत ही बड़ा शहर है और यहाँ नगर प्रशासन चलाने वाले संस्था को नगर निगम कहते हैं। नगर प्रशासन चलाने वाले संस्था को क्या कहा जाता है? नगर निगम कहते हैं। छोटे कस्बों में से नगर पालिका कहते हैं, जो छोटे कस्बे होते हैं। ठीक है, आगे बढ़ेंगे, अब इसके बारे में और जानेंगे। अब देखिए यहाँ पे नगर पार्षद और प्रशासनिक कर्मचारी के बारे में जानते हैं। अब जब बच्चों को इतना बताया जा रहा था कि ये काम नगर निगम का है, जैसे कूड़ा उठाना हो गया, पानी की सुविधा हो गई, ठीक है, और लाइट की व्यवस्था हो गई, और जो शहर में जो अस्पताल वगैरह बनाए जाते हैं उसमें दवाई उपलब्ध कराना, ये सारे किसके काम होते हैं? नगर निगम के होते हैं। तो बच्चे और ज़्यादा जानने को उत्सुक हुए। ठीक है, यास्मीन खाला, मुझे बड़ी उत्सुकता हो रही है कि ये फैसला लेता कौन है कि पार्क कहाँ बनाए जाएं। जब आप नगर निगम में काम करती थीं तो क्या ऐसे मज़ेदार निर्णय भी लेने पड़ते थे कि भाई पार्क कहाँ बनाया जाए या स्कूल कहाँ बनाए जाएं? रेहाना ने ये सब पूछा।
खाला ने जवाब दिया, नहीं रेहाना, मैं तो निगम के लेखा यानी कि अकाउंट विभाग में थी, बस लोगों की मासिक तनख्वाह की पर्चियां बनाती थी। क्योंकि शहर का आकार बहुत बड़ा होता था, इसलिए नगर निगम को कई निर्णय लेने होते हैं। इसी तरह शहर को साफ रखने के लिए बहुत काम करना पड़ता है। ज़्यादातर निगम पार्षद ही ये निर्णय लेते हैं। कौन लेते हैं? नि, निगम पार्षद। पार्क कहाँ बनाया जाए, स्कूल कहाँ बनाया जाए, या कोई ऐसा काम जिससे पूरे शहर की आबादी पर उसका प्रभाव पड़े, ऐसे जो निर्णय लिए जाते हैं वो निगम पार्षद ही ये निर्णय लेते हैं कि अस्पताल या पार्क कहाँ बनेगा। क्योंकि अस्पताल बनेगा या पार्क बनेगा, इसका तो फर्क, इसका तो प्रभाव पूरी आबादी पर पड़ेगा ना जो शहर की होगी। पार्क में पूरी, अब यानी कि शहर, पूरा शहर भाई कोई भी जा सकता है पार्क में, अस्पताल कोई भी जा सकता है, तो ऐसी जगह बनाया जाता है जो सभी के लिए सही हो। शहर को अलग-अलग वार्डों में बांट दिया जाता है। शहर को किस में बांटा जाता है? अलग-अलग वार्डों में, वार्ड खंडों में बांट दिया जाता है और हर वा-, हर वार्ड से एक पार्षद का चुनाव होता है। ठीक है, जैसे हमने अभी पीछे जब हम लोग सरपंच के बारे में पढ़ रहे थे तो वहाँ पे क्या होता है, उसमें भी आ, वार्ड संख्या होती है, उसमें वार्ड से पंच चुने जाते हैं। यहाँ पे वार्ड से एक पार्षद का चुनाव होता है। नगर निगम के कुछ निर्णय ऐसे होते हैं जो सारे शहर को प्रभावित करते हैं। मैंने कहा ना, पूरे शहर पर उसका प्रभाव पड़ता है। ऐसे जटिल निर्णय पार्षदों के समूह के द्वारा लिए जाते हैं। इन लाइनों को आप याद रखिएगा। कुछ पार्षद मिलकर समितियां बनाते हैं जो विभिन्न मुद्दों पर विचार विमर्श करके निर्णय लेती हैं। उदाहरण के स्वरूप, एक बस स्टैंड को बेहतर बनाना है या किसी भीड़ भाड़ वाले बाजार का कचरा ज़्यादा नियमित रूप से साफ करना है या फिर शहर के मुख्य नाले की सफाई होनी है। ठीक है, पार्षदों की समितियां ही पानी, कचरा जमा करने और सड़कों पर रोशन, रोशनी आदि की व्यवस्था करती हैं। कौन करती हैं? पार्षदों की जो समितियां होती हैं वही पानी की समस्या, कचरा जमा हो गया, सड़क पर रोशनी नहीं है, इन सब की व्यवस्था पार्षदों की समितियां ही करती हैं। जब एक वार्ड के अंदर की समस्या होती है तो वार्ड के लोग पार्षद से संपर्क कर सकते हैं। जब किसी एक वार्ड में कोई समस्या आ गई है कि भाई पूरे शहर में लाइट है लेकिन ये इस वार्ड में लाइट नहीं है, तो वो सीधा उस पार्षद के पास जाएंगे। उदाहरण के तौर पर अगर हम इसको जानें तो जैसे उदाहरण के लिए बिजली के खतरनाक तार अगर लटक रहे हैं तो खतरनाक तार अगर लटक कर नीचे आ जाए तो स्थानीय पार्षद बिजली विभाग के अधिकारियों से बात करने में मदद कर सकते हैं। जहां पार्षदों की समितियां एवं पार्षद विभिन्न मुद्दों पर निर्णय लेने का काम करते हैं। पार्षदों की समितियां या पार्षद जो है वो विभिन्न मुद्दों पर निर्णय लेने का काम करते हैं, वहीं उन्हें लागू करने का काम आयुक्त यानी कि कमिश्नर और प्रशासनिक कर्मचारी करते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। आयुक्त और प्रशासनिक कर्मचारियों की सरकार के द्वारा नियुक्ति की जाती है, ध्यान रखिएगा। और जो पार्षद जो होता है वो निर्वाचित होकर के आता है। आयुक्त यानी कि कमिश्नर हो गया, प्रशासनिक अधिकारी हो गए, ये तो सरकार के द्वारा भर्ती किए जाते हैं, इनकी नियुक्ति सरकार के माध्यम से होती है, जबकि पार्षद चुनाव के माध्यम से आता है। भाई उसने इलेक्शन लड़ा है, जीता है तो वो पार्षद बना है। ठीक है, इतनी बात क्लियर हो गई, वेरी गुड। आगे फिर ये स्टोरी आती है कि तो नगर निगम में ये निर्णय लेने लिए कैसे जाते हैं, रेहाना ने ये पूछा है। वो कभी सोचना बंद ही नहीं करती है। बच्चों के सवालों से खुश होते हुए यास्मीन खाला ने जवाब दिया, सारे वार्डों के पार्षद मिलते हैं और सबकी सम्मिलित राय से एक बजट बनाया जाता है। स्टोरी में बहुत इंपॉर्टेंट लाइनें छिपी हैं, ध्यान रखिएगा। सारे वार्डों के पार्षद मिलते हैं और सबकी सम्मिलित राय से एक बजट बनाया जाता है, उसी बजट के अकॉर्डिंग पैसा खर्च किया जाता है। ओके, आगे बढ़ेंगे। यहाँ से देखिए, पार्षद ये प्रयास करते हैं कि उनके वार्ड की विशिष्ट ज़रूरतें परिषद के सामने रखी जा सकें। ठीक है, फिर ये निर्णय प्रशासनिक कर्मचारियों के द्वारा क्रियान्वित किए जाते हैं, यानी कि जो निर्णय होते हैं फिर प्रशासनिक कर्मचारी उस पर काम करते हैं, उसको व्यवहार में लाते हैं, उस पर ध्यान देते हैं। ठीक है, खाला बड़ी खुश थी क्योंकि किसी बड़े व्यक्ति ने तो आज तक उनके काम के बारे में नहीं पूछा था। बच्चों के सवालों ने उन्हें अपने अनुभव बांटने का कम से कम एक मौका तो दिया। ठीक है, चलिए आगे बढ़ेंगे। तो अब एक पहले यहाँ से पढ़ लेते हैं। शंकर ने बड़ी उत्सुकता उत्सुकता से पूछा, अपना शहर तो इतना बड़ा है, इसकी देखभाल के लिए बहुत लोगों की जरूरत पड़ती होगी। खाला, तब तो नगर निगम में ढेर सारे लोग काम करते होंगे। वो अब तक क्रिकेट के मैच और अपने अधूरे ओवर की बात बिल्कुल भूल चुका था। एक नई जानकारी जो उनको मिल रही थी, बच्चे उस पर बात कर रहे थे। दरअसल शहर में काम को अलग-अलग विभागों में बांट दिया जाता है। एक ही यानी कि एक व्यक्ति को सारे काम नहीं दिए जाते, काम को बांट दिया जाता है। जैसे जल विभाग होता है, कचरा जमा करने का विभाग हो गया, बाग बगीचों की देखभाल का विभाग हो गया, सड़क व्यवस्था का विभाग हो गया, सभी विभाग के अलग-अलग लोग नियुक्त कर दिए जाते हैं। मैं नगर निगम के सफाई विभाग में थी, उसी के लेखा विभाग में हिसाब किताब का काम करती थी और खाला बड़े इत्मीनान से बात बता रही थी। फिर बच्चों के लिए खाने में रसोई से कबाब लाने चल पड़ी। जहांगीर ने रसोई में खड़े खड़े तेजी से अपने कबाब खा लिए। फिर ऊंची आवाज़ में वहीं से बोला, यास्मीन खाला नगर निगम जिस कूड़े कचरे को इकट्ठा करता है वो जाता कहाँ है? बाकी बच्चे अभी कबाब खा ही रहे थे। यास्मीन खाला ने बताना शुरू किया। इस सवाल का जवाब बड़ा मज़ेदार है। जैसा कि तुम जानते हो, कचरा लगभग हर गली में फैला रहता है। पहले हमारे पड़ोस का भी यही हाल था, चारों तरफ कूड़ा फैला था। अगर कूड़े को इकट्ठा करके हटाया ना जाए तो मक्खियाँ आ जाती हैं, आसपास कुत्ते चूहे आ जाते हैं, लोग बदबू से बीमार हो जाते हैं। एक और बुरी बात यह है कि बच्चों ने गली में क्रिकेट खेलना छोड़ दिया था क्योंकि कचरा जमा हो गया था और उनके घर वाले घर वालों को यही डर रहता था कि गली में अधिक समय रहने से बच्चे बीमार ना पड़ जाएं। चलिए अब इस पहले पॉइंट को समझ लेते हैं। नगर निगम पैसा आता कहाँ से है? यहाँ से प्रश्न पूछा गया है, नगर निगम को पैसा कहाँ से मिलता है? इतने सारे काम करने के लिए बहुत सारा पैसा चाहिए। निगम ये राशि अलग-अलग तरीके से इकट्ठा करता है। इस राशि का बड़ा भाग लोगों द्वारा दिए गए टैक्स से आता है। जो हम लोग टैक्स देते हैं, लोग टैक्स देते हैं, वहाँ से पैसा आता है। टैक्स वो राशि है जो लोग सरकार द्वारा उपलब्ध कराई गई सुविधाओं के लिए सरकार को देते हैं। भाई सरकार हमको सुविधा उपलब्ध करा रही है, हम उसके बजाय उसको टैक्स दे रहे हैं। हम गाड़ी खरीद रहे हैं, सरकार हमको उस गाड़ी को चलाने के लिए बढ़िया सड़क बना के दे रही है, तो हम उसका टैक्स पे कर रहे हैं। ठीक है। जिन लोगों के अपने घर होते हैं उन्हें संपत्ति कर देना होता है और साथ ही पानी एवं अन्य सुविधाओं के लिए भी कर देना होता है। जितना बड़ा घर उतना ज़्यादा टैक्स। निगम के पास जितना पैसा आता है उसमें संपत्ति कर से केवल 25 टू 30% पैसा ही आता है। शिक्षा पर भी टैक्स लगता है भाई, एजुकेशन पर भी टैक्स लगता है। अगर आप किसी दुकान या होटल के मालिक हैं तो उस पर भी टैक्स देना पड़ता है। अगली बार जब आप सिनेमा देखने जाएं तो टिकट देखिएगा, उस पर टैक्स लिखा होता है, यानी कि आप मनोरंजन का भी टैक्स दे रहे हैं। इस तरह अमीर लोग संपत्ति कर देते हैं। वहीं जनसंख्या का एक बड़ा हिस्सा सामान्य तरह के लोग, सामान्य तरह के कर भी हम लोग भी, जो सामान्य लोग हैं वो टैक्स पे करते हैं अलग-अलग तरीके से। अब लोगों का विरोध थोड़ी यहाँ पे कहानी पढ़ लेते हैं, फिर आगे बढ़ेंगे। देखिए यहाँ पे एक इमेज आप देख पा रहे हैं। पुनर्चक्रण कोई नई चीज़ नहीं है। तस्वीर में दिख रहे व्यक्ति की तरह कई लोग बड़े लंबे समय से कागज़, कांच, प्लास्टिक और धातु का पुनर्चक्रण कर रहे हैं। घरेलू प्लास्टिक के पुनर्चक्रण में कबाड़ी वाले, कबाड़ी वाला एक मुख्य भूमिका निभा रहा है या निभाता भी है। ये जो लोगों का विरोध है, ये एक छोटी सी कहानी है और इसमें कुछ खास है नहीं, तो हम इसको छोड़ देते हैं।
आगे देखिए, खाला के सेवा निवृत्त होने के बाद से क्या-क्या बदल गया। देखिए, यास्मीन खाला ने बच्चों को जो नहीं बताया वो ये है कि हाल ही के समय में पैसा बचाने के लिए कई नगर निगमों ने कचरा उठाने और उसे ठिकाने लगाने के लिए निजी ठेकेदार रख लिए हैं। इसको निजीकरण कहते हैं, इसको प्राइवेटाइजेशन कहते हैं। ठीक है, यानी कि पैसा बचाने के लिए नगर निगमों ने कचरा उठाने के लिए क्या रख लिया, कुछ ठेकेदार रख लिए। हम तुमको इतना पैसा देंगे, इतने पैसे में शहर की सफाई होनी चाहिए, कचरा उठ जाना चाहिए। ठीक है, अब इतने जैसे कि ये उनको ठेका दे दिया गया, इसका मतलब यह है कि जो काम पहले सरकारी कर्मचारी करते थे वे काम वो काम अब निजी कंपनियां करती हैं। निजी ठेकेदार जिन मजदूरों को कचरा जमा करने और उठाने के काम पर लगाते हैं उन्हें बहुत कम पैसा देते हैं कि हम तुम्हें पचास रुपया देंगे या सौ रुपया दिहाड़ी देंगे, ये काम हो जाना चाहिए। ऐसे उन मजदूरों की नौकरी अस्थायी होती है, जब चाहें जिसको हटा दिया जाता है। कचरा उठाने का काम काफ़ी खतरनाक भी होता है, अक्सर उनके पास अपनी सुरक्षा के साधन नहीं होते। अगर काम करते हुए वे घायल हो जाएं तो उनकी देखभाल करने वाला भी कोई नहीं होता। ठीक है, इतनी बात हो गई, आगे बढ़ेंगे। फिर एक स्टोरी है और स्टोरी को छोड़ते हैं, इसमें कुछ खास है नहीं, हमने पढ़ लिया है। उन्नीस सौ चौरानवे में सूरत शहर में भयंकर प्लेग फैल गया था। सूरत भारत के सबसे गंदे शहरों में से एक था। लोग घरों का और होटलों का भी कूड़ा कचरा पास की नाली में या सड़क पर ही फेंक देते थे। इससे सफाई कर्मचारियों को कूड़ा कचरा उठाने और उसे ठिकाने लगाने में काफ़ी मुश्किल होती थी। ऊपर से नगर निगम अपना काम नियमित रूप से नहीं कर रही थी, जिससे स्थिति और भी बदतर हो गई। प्लेग जो है वो हवा के जरिए फैलता है, ये आप ध्यान रखेंगे। और फिर क्या हुआ, धीरे धीरे साफ सफाई हुई और आज की तारीख में चंडीगढ़ के बाद भारत के सबसे साफ शहरों में दूसरा स्थान इसी सूरत का है, जो सबसे गंदे शहरों में से एक था। ठीक है, इस तरीके से चैप्टर होता है कंप्लीट। और हम बढ़ते हैं आगे। एक पॉइंट और ध्यान रखिएगा, दो अक्टूबर दो हज़ार चौदह को स्वच्छ भारत मिशन का शुभारंभ किया गया था। इस चैप्टर का पहला प्रश्न आपके सामने प्रश्न पूछा गया है, दो हज़ार तेईस का प्रश्न है। कहता है कि कथन ए बी सी पर विचार करें और सही विकल्प का चुनाव करें। कथन ए कहता है कि कर वो राशि है, टैक्स वो राशि है जो लोग सरकार के द्वारा उपलब्ध कराई गई सुविधाओं के लिए सरकार को देते हैं। कथन बी कहता है कि अगर आप किसी दुकान या होटल के मालिक हैं तो उस पर भी कर देना होता है, जितना छोटा घर उतना ज़्यादा कर। क्या ये तीनों ऑप्शन सही हैं इसमें?
देखिए ये पॉइंट यहाँ से उठाया कि कर वह राशि है जो लोग सरकार द्वारा उपलब्ध कराई गई सुविधाओं के लिए सरकार को देते हैं। ये हमारा ए ऑप्शन था जो कि हो जाता है राइट। दूसरा कह रहा है कि अगर आप जो है कि किसी दुकान या होटल के मालिक हैं, अगर आप किसी दुकान या होटल के मालिक हैं तो भी आपको टैक्स देना पड़ेगा। वेरी गुड, बी ऑप्शन भी राइट हो गया। सी ऑप्शन कह रहा था कि जितना छोटा घर नहीं, जितना बड़ा घर उतना ज़्यादा कर। छोटा की जगह बड़ा कर दिया तो ऑप्शन जो सी है वो हमारा कट जाएगा, यानी कि ए और बी राइट हो गया। इसमें हमारा कथन ए और बी, ए एंड बी केवल, ठीक है, ऑप्शन ए और बी जो है वह राइट हो जाता है। इतनी बात क्लियर है, वेरी गुड। अगला प्रश्न देखिए, प्रश्न कहता है नगर निगम के चुनाव के उद्देश्य से गठित किए गए क्षेत्रीय निर्वाचन क्षेत्रों को डैश के रूप में जाना जाता है। किस रूप में? परिषद, वार्ड खंड, खंड या फिर क्षेत्र, किस रूप में जाना जाता है? यहाँ पे लिखा है इस प्रश्न का आंसर कि शहर को अलग-अलग वार्डों में बांट दिया जाता है। वार्ड कहो या वार्ड खंड कहो, एक ही बात है, ठीक है। तो इस प्रश्न का जो आंसर है वह वार्ड खंड या फिर वार्ड्स राइट हो जाएगा। अगला प्रश्न लेते हैं। प्रश्न कहता है नगर निगम में चुने गए सदस्यों को क्या कहते हैं? सीनेटर, प्रतिनिधि, अधिशासी, कार्यपालक या फिर पार्षद, क्या कहा जाता है? तो इसका आंसर भी यहाँ पे है कि हर वार्ड से एक पार्षद का चुनाव होता है। पार्षद यानी कि चुने जाने पर उसको क्या कहा जाता है? नगर निगम में चुने गए सदस्यों को पार्षद कहा जाता है, ठीक है। पार्षद मिलकर के समितियां बनाते हैं और फिर पार्षदों की जो समितियां हैं वो पार्षद विभिन्न मुद्दों पर निर्णय लेने का काम भी करते हैं, तो पार्षद कहा जाता है। यहाँ पे हमारा जो आंसर डी है पार्षद, वह राइट हो जाएगा। डियर फ्रेंड, ये क्लास सिक्स की पॉलिटी है। आपको लगता होगा कि ये कैसे चैप्टर हैं, केवल चार लाइनें ठीक लिखी हैं और कहानी इतनी ज़्यादा दी है। ये बेस है, ये कक्षा छः की जो NCERT POLITY की है, इसमें आपको इसी तरीके के चैप्टर्स मिलेंगे। हालांकि छः चैप्टर तो हो गए, दो शायद और बचे हैं, तीन, ठीक है। फिर जब क्लास सेवन्थ एट की आप NCERT पढ़ेंगे पॉलिटी, तो आपको लगेगा कि हाँ ये दमदार है, ठीक है। बाकी पूरी NCERT बेस्ट है और आ, बेस यही है, पढ़ते रहिए। सारी प्लेलिस्ट बनी हुई हैं, नोट्स आपके प्रिपेयर हो रहे हैं, बस एक दो दिन में आपको नोट्स भी दे दिए जाएंगे। Thank you so much.